एंडी एक्जाम के लिए प्रिपेर कर रहे स्टूडेंट्स को मैं हाइली रिकॉमेंड करूंगा कि वो मिशन एंडी ए बुक प्लस फाइफ थाउजन एमसी क्यूस बुक को ज़रूर रेफर करें तू क्रैक एंडी ए इन फॉर्स अटेंप्ट विद 400 प्लस मार्क्स स्कोर 400 प्लस इन एंडी एक्जाम विद मिशन एंडी ए बुक अवेलेबल ओन एमसान नेशनल डिफेंस अकेडमी को जॉइन करना लाखो एस्पिरेंट्स का सपना होता है और अपनी ड्रीम अकेडमी में कैडेट्स का पहला दिन कैसा होता है ये जानने की जग्यासा आप सभी को होगी तो चलिए देखते हैं नेशनल डिफेंस अकेडमी में कैडेट्स का पहला दिन कैसा होता है इसलिए विडियो को लास तक जरूर देखे जादातर कैडेट्स पूने ट्रेन से आते हैं और पूने के रेलवे स्टेशन पर उन्हें एंडी ए के रिसेप्शन पर रिप करना होता है पर जेपर के रिपोर्ट के साथ उनके पेरेंट्स या गार्डियन भी अकेडमी में आ सकते हैं पर उनको अकेडमी द्वारा किसी भी तरह का अकमोडेशन प्रोवाइड नहीं किया जाता है और के रिपोर्ट करने के बाद उन्हें अकेडमी से जाना पड़ता ह अगर आप RIMC, RMS या SENIC स्कूल से नहीं हो तो आप Academy में मौझूद strict and disciplined environment देख कर जरूर overwhelmed हो जाओगे और एक बार Academy में एंटर होते ही आपकी 3 साल की new journey स्टार्ट होगी जिसमें आपको कई ups and downs मिलेगे Academy पहुँचते ही सबसे पहले आपका documents का verification होगा जिसके बाद आपको barber shop में जाकर haircut लेना होगा और आप barber को haircutting के लिए instruction दो उससे पहले वो अपना काम कर चुका होगा और ये haircut लेना सभी cadets के लिए mandatory है एंडिये में फिलाल 18 squadron है और सभी cadets को इन 18 squadrons में divide किया जाता है और आने वाले 3 साल के लिए cadet का allotted squadron ही उसका घर है और उसकी identity है सभी cadets को एक academy number भी allot किया जाता है जो 3 साल के लिए same ही रहेगा ये academy number एजिटेंट या assistant एजिटेंट द्वारा लिये जा रहे इंटिव्यू में आपका कौन सा नंबर है इस पर depend करता है squadron allotment हो जाने के बाद आपको उस squadron की building में cabin allot करने के साथ ही एक overstudy assign होगा overstudy और cadet के cabin पर dedicated video चैनल पर available है वीडियो का link आपको i button या description box में मिल जाएगा कुछ इस तरह का होता है NDA cadet का first day आने वाले कुछ दिनों में cadets को different section में जाकर कई सारी चीजे issue करवानी होगी जिसमें NDA bike भी शामिल है in short induction process complete होने तक आपकी training start नहीं होगी और NDA में training के different aspects को जानने के लिए आप हमारी NDA playlist देख सकते हैं playlist का link आपको i button या description box में मिल जाएगा तो like करें हमारी इस वीडियो को और हमेशा की तरह हमारी वीडियो को share करते रहे मिलते हैं अगली वीडियो में